हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे सेम फली की सब्ज़ी या Broad Beans की सब्ज़ी। तो मैं जैसे बनाती हूँ मैं उसी तरीके से आज आपको दिखाऊंगी। बहुत ही आसान तरीके से मैं इसे बनाती हूँ और बहुत ही खाने में अच्छी लगती है, क्योंकि ये सब्ज़ी बहुत लोगों को पसंद नहीं आती है। तो इसमें थोड़ी एक कच्ची स्मेल होती है, उसे भी कैसे निकालना है वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो देखिए, ये सेम फली पहले हमें साफ़ करनी है, तो इसमें जो धागा होता है उसे हमें पूरा निकाल देना है और इसे फिर हमें खोल देना है, उसे अंदर से हमें देख लेना है। इसमें कभी-कभी ये ख़राब भी होते हैं, कभी-कभी इसमें कीड़ा भी होता है, तो ये हमें हाथों से ही तोड़ के साफ़ करना होता है। इसे छुरी से काट के नहीं लेते हैं, इसे हमें हाथों से ही साफ़ करना पड़ता है, क्योंकि इसमें जो धागे होते हैं उसे हमें निकालना बहुत ज़रूरी है। इसे हम ऐसे ही रख देंगे तो ये सब्ज़ी खाने में अच्छी नहीं लगती है और खाते समय पूरे ये धागे फिर हमारे मुंह में आ जाते हैं। तो देखिए, अब ये दूसरी भी फली मैं आपको दिखा रही हूँ, तो इसी तरीके से आपको भी इसे साफ़ करके लेना है। जिसे पता ना हो उनके लिए मैंने ये बताया है, तो इसे खोल के भी देख लेना है। तो देखिए, अभी एक के ऊपर मैंने एक रख दिया है इसे, और ये पतले पतले से जो छोटे छोटे जो धागे होते हैं उससे भी हमें निकाल देना है। तो ये फली को आप पहले से ही धो के फिर साफ़ कर सकते हैं, या तो आप इसे साफ़ करने के बाद भी इसे धो सकते हैं। तो अभी इसे मैं पूरा साफ़ कर लेती हूँ और इसे पानी में डाल देती हूँ। तो बस अभी देखिए, मैंने सारी फली मैंने साफ़ कर ली, इसे मैंने पानी में डाल दिया है। हाथों से थोड़ा सा इसे हम धो लेते हैं और इसे अभी मैं छन्नी में निकाल लेती हूँ। तो देखिए, मैंने छन्नी में इसे निकाल दिया और साफ़ पानी से मैं इसे धो लेती हूँ और उसका पानी पूरा हमें निकाल देना है इस फली में से। तो अभी कढ़ाई में थोड़ा सा मैंने ऑयल डाल दिया है। अभी ये फली हम इस ऑयल में डाल देते हैं। तो बस अभी ये हम अच्छे से भून लेंगे। तो इसमें जो कच्ची स्मेल होती है तो उसकी वजह से बहुत लोग इसे नहीं खाते हैं। तो ये कच्ची स्मेल इसमें ना आए इसलिए हमें थोड़ा सा इसे भून लेना है। और अगर आपको ऑयल में इसे भूनना नहीं है तो आप इसे बॉईल भी थोड़ा सा कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी में नमक और हल्दी आप थोड़ी सी डाल के इस फली को थोड़ा सा आप बॉईल कर सकते हैं, तो उससे भी इसका जो कच्चा स्मेल जो होता है वो निकल जाता है और आप सब्ज़ी आसानी से खा सकते हैं, मतलब हर कोई खा सकता है। तो बस अभी फली को मैंने थोड़ा भून लिया, उसके बाद मैंने इसे निकाल लिया। अभी कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है, इसमें थोड़ा हम जीरा डाल देते हैं और एक बड़ा प्याज मैंने बारीक काट के इसमें डाल दिया है। जीरा भुनने के बाद मैंने इसमें प्याज डाल दिया। तो प्याज को अभी हमें भून लेना है और बहुत ही आसानी से ये सब्ज़ी बनती है। तो आप रोज़ के खाने में भी इसको बना सकते हैं या टिफ़िन के लिए भी बना सकते हैं।
तो प्याज जल्दी से भून जाने के लिए मैंने इसमें नमक डाल दिया है। तो सब्ज़ी में जितना नमक लगने वाला है उतना मैंने नमक इसमें डाल दिया है। तो इसी के साथ अभी मैंने ये लहसुन भी थोड़ा डाल दिया है। तो लहसुन को मैंने कूट के इसमें डाला है, या तो काट के भी आप इसको डाल सकते हैं, बारीक काट के इसे आप डाल सकते हैं। तो लहसुन और प्याज को हमें अच्छा भून लेना है। एक चुटकी हम इसमें हींग भी डाल देते हैं। तो एक चुटकी अभी मैंने इसमें हींग डाल दिया। अभी लहसुन और प्याज को हमें सुनहरा होने तक भूनना है। इसके बाद हम इसमें मिर्च पाउडर डालेंगे। तो ये मिर्च पाउडर जो है वो मेरे घर का मसाला है, मतलब मिर्च पाउडर में सारे गरम मसाले और धनिया जीरा पहले से ही पीसा हुआ होता है। तो देखिए अभी इसके साथ मैंने धनिया जीरा पाउडर डाल दिया है, थोड़ा गरम मसाला भी मैंने डाल दिया है। तो आपके पास ये मसाला नहीं हो, होगा तो आपको मिर्च पाउडर, धनिया जीरा और गरम मसाला थोड़ा सा आपको बढ़ा के डालना होगा। और थोड़ी सी अभी मैंने हल्दी भी इसमें डाल दी है। तो बस अभी थोड़ा सा इसे भूनना है और इसमें हमने जो फली को भून के रखा था वो अभी मैंने इसमें डाल दिया है। तो अभी इसे हमें बिना पानी का ही इसे पका लेना है। इसमें अभी मैं पानी नहीं डालूंगी। तो बहुत सारे लोग ये सब्ज़ी खाना पसंद नहीं करते क्योंकि इसमें जो जो कच्ची स्मेल होती है उसके वजह से नहीं खाते हैं। तो बस अभी एक चम्मच भर के मैं इसमें मूंगफली का पाउडर डाल रही हूँ। तो मूंगफली को भून लेना है और मिक्सी में उसका थोड़ा सा दरदरा सा पाउडर बना लेना है। उसको बारीक नहीं पीसना है, बस दरदरा सा पीस लेना है। और एक चम्मच भर के अभी मैंने इसमें ये मूंगफली का पाउडर डाल दिया है। मूंगफली पसंद ना हो तो आप जो फ्रेश कोकोनट होता है उससे भी आप कद्दूकस कर, करके इसमें डाल सकते हैं। तो अभी मैंने सब्ज़ी के ऊपर एक ढक्कन रख दिया, ढक्कन में थोड़ा सा पानी डाल दिया और इसे कम आंच पे मैंने इसे पका लिया। तो ढक्कन के ऊपर पानी डालने से ये सब्ज़ी जलती नहीं है, तले में लगती नहीं है, भाप में ही अच्छे से पक जाती है और बिना पानी के ही ये सब्ज़ी पक जाती है। तो देखिए अभी ये सब्ज़ी पक चुकी है और इसमें मैंने अभी हरा धनिया डाल दिया है और अभी ये बीन्स पकी है या नहीं हम देख लेंगे। तो इसे थोड़ा सा हमें, ये देखिए, इसे हमें थोड़ा सा तोड़ के या दबा के देख लेना है ये पका है या नहीं। और बिना पानी का ही मैंने इसे पका लिया है। थाली के ऊपर पानी रख के इसको आप ढककर इसको पका लीजिए, ये भाप में ही पक जाएगी ये फली। इसे पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, बहुत जल्दी बनती है। तो बस इसे मेरे तरीके से आप बना के देखिए। और मैंने इसमें टमाटर नहीं डाला था क्योंकि इसमें टमाटर डालने से इसका स्वाद थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है, तो इसीलिए मैं टमाटर इसमें नहीं डालती हूँ। मेरे तरीके से इसको बना के देखिए।